नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Job and Career के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों, आज की वीडियो में हम उत्तर प्रदेश लेखपाल के previous year question paper को हल करने वाले हैं। इससे पहले वीडियो में हमने हिंदी के सेक्शन को सॉल्व किया था, अब हम सामान्य ज्ञान के सेक्शन को सॉल्व करने वाले हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर लें ताकि आप लोगों को ऐसे ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जो पहला क्वेश्चन है वो है, शहरों के बाहर आर्थिक सुअवसर बनाने के लिए डैश मॉडल शहरी आधारभूत संरचना और सेवाएं ग्रामीण केंद्रों में स्थापित करने का प्रस्ताव रखता है। दोस्तों, इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो ऑप्शन सी इसका सही है, पूरा। पूरा इसका दोस्तों सही आंसर है। पूरा का जो दोस्तों फुल फॉर्म होता है वो होता है पब्लिक यूटिलिटी रेगुलेटरी अथॉरिटी। ये जो है शहरी कामों को करता है दोस्तों, इसके अंडर आता है। अगला दोस्तों जो क्वेश्चन है वो है, समान प्रावस्था में समान प्रावस्था में कंपायमान माध्यम के किन्हीं दो सबसे निकटतम कणों के बीच की दूरी को डैश होती है। दोस्तों, इसका ऑप्शन बी तरंग दैर्ध्य सही है। ऑप्शन बी यानी तरंग दैर्ध्य इसका आंसर सही हो जाएगा, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, राष्ट्रीय आय को प्राय कहा जाता है। राष्ट्रीय आय को क्या कहा जाता है? आपके सामने चार ऑप्शन दिए हुए हैं, N N P F C, N D P M P, N D P F C, N N P M P. तो दोस्तों इसका ऑप्शन ए सही आंसर है, N N P F C. N N P F C दोस्तों इसका सही आंसर है। एफ सी यानी कि फैक्टरल कॉस्ट और एम पी जो होता है होता है मार्केट प्राइस। एन एन पी क्या है? Net national profit. दोस्तों ये इसका आंसर सही हो गया। अगला क्वेश्चन है, मोहिनीअट्टम नृत्य रूप निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? जो मोहिनीअट्टम नृत्य होता है वो कहाँ से संबंधित है? तो दोस्तों इसका ऑप्शन सी यानी कि केरल इसका सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, गदर क्रांति आरंभ होने का सबसे प्रमुख कारण क्या था? जो गदर क्रांति हुई थी उसका प्रमुख कारण क्या था? तो दोस्तों इसका जो ऑप्शन डी है, कोमागाता मारू घटना जो हुई थी दोस्तों 1914 में, वो इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। आप लोग जानते हैं दोस्तों ये घटना 23 मई 1914 में हुई थी। कोमागाता मारू एक जहाज थी जिसमें गोली चला दी गई थी, कुछ लोग मर गए थे, तो ये घटना हुई थी। तो दोस्तों इसका ऑप्शन डी सही आंसर है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, गांधी जी ने भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू किया? तो गांधी जी ने भारत छोड़ो आंदोलन 1942, 8 अगस्त 1942 को शुरू किया था। तो दोस्तों इसका ऑप्शन सी सही आंसर है।
अगला क्वेश्चन दोस्तों, निम्नलिखित में से किसको लोकनायक के रूप में जाना जाता है? तो इनमें से चार ऑप्शन दिए हैं, आपको बताना है इनमें से किसको लोकनायक के रूप में जाना जाता है। तो इसका ऑप्शन सी यानी कि जयप्रकाश नारायण सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। अगले क्वेश्चन पे आए तो ये करंट अफेयर्स से जुड़ा सवाल है। वर्ष 2015 के सर्वोत्तम कल्याण संगठन पुरस्कार से डैश को सम्मानित किया गया। तो इसका ऑप्शन ए यानी कि National Union of Seafarers of India इसका सही आंसर है। लेकिन ऐसा क्वेश्चन तो आपको आना नहीं है, आपको पता है ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है तो अब बदल जाएगा, तो आपको इस बार कैसे करंट अफेयर्स को पढ़ना है इससे रिलेटेड। अगला क्वेश्चन दोस्तों, भारत में पंचायती राज स्थापित करने वाले प्रथम दो राज्य कौन से हैं? तो भारत में पंचायती राज सबसे पहले जहां हुई थी वो है राजस्थान और आंध्र प्रदेश। दोस्तों इसका ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन डी यानी कि राजस्थान और पंचायत जो आंध्र प्रदेश यहाँ पे सबसे पहले लागू हुआ। ये तत्कालीन प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने उस टाइम पे लागू किया था। तो दोस्तों इसका आंसर डी सही है, 2 अक्टूबर को 1959 में। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली मेट्रो को अपनी प्रथम ड्राइवर रहित रेलगाड़ी किस देश से प्राप्त हुई? जो दिल्ली मेट्रो में हाल ही में सेवा शुरू कर दी गई दोस्तों, आप लोग जानते होंगे कि बॉटनिकल गार्डन से ये सेवा चल रही है, बॉटनिकल गार्डन तक तो ये सेवा शुरू हो गई है। तो ये पूछा गया है कि ड्राइवर रहित रेलगाड़ी की कहाँ से प्राप्त हुई थी? तो इसका ऑप्शन दोस्तों सी यानी कि दक्षिण कोरिया इसका सही आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इससे रिलेटेड आपको क्वेश्चन पढ़ने हैं कि ये जो ट्रेन है कहाँ से कहाँ तक चल रही है, कहाँ तक जा रही है, अभी तक कितने रूट इसके बन चुके हैं, तो आप लोगों को इसके बारे में अच्छे से पढ़ लेना है। तो दोस्तों ये आपका आंसर सही हो गया। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है। अगला क्वेश्चन है कि भारत ने पृथ्वी के धरातल का कितना प्रतिशत घेरा हुआ है? जो हमारा अर्थ है उसमें पृथ्वी के कितने परसेंट हिस्सेदारी है? तो दोस्तों इसका ऑप्शन ए यानी कि 2.4 जो है सही आंसर हो जाएगा। 2.4% जो हिस्सेदारी भारत की है पूरे वर्ल्ड में जमीन के मामले में। अगला क्वेश्चन दोस्तों, मशरूम किसके उदाहरण है? जो मशरूम होता है वो किसका उदाहरण होता है? मशरूम जो है दोस्तों वो होता है फंजाई यानी कि कवक का उदाहरण। तो इसका ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि पहले क्वेश्चन काफ़ी आसान आसान आए हुए थे, इसी से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे, बस इसको थोड़ा मॉडिफाई करके टफ कर दिया जाएगा, इसलिए आप लोगों को ऐसे ही टॉपिक को पढ़ना है, बस इसके थोड़े हाई वर्जन को पढ़ना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, निम्नलिखित में से किसका प्रशांतक औषध के रूप में प्रयोग किया जाता है? दोस्तों सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि ये जो प्रशांतक है, प्रशांतक क्या चीज़ है? प्रशांतक दोस्तों एक ऐसी दवाई होती है, एक ऐसा मेडिसिन होता है जिसका यूज मनुष्य के तनाव को, चिंता को, गुस्सा को खत्म करने के लिए किया जाता है। दोस्तों इसका अगर हम आंसर देखें तो एस्पिरिन यानी कि ऑप्शन डी सही हो जाता है।
अगला क्वेश्चन है, उपराष्ट्रपति को अपना कार्यकाल समाप्त होने से पूर्व अपने पद से हटाने का अधिकार निम्नलिखित में से किसके पास है? राष्ट्रपति जो है आप जानते हैं वो सबका हेड होता है लोकसभा में, उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सभेन सभापति होता है, तो इसलिए इसका आंसर बी हो जाएगा दोस्तों, राज्यसभा। राज्यसभा जो है उपराष्ट्रपति को हटा हटा सकता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों पैंसठ, वो है निम्नलिखित में से कौन सा मेरुरज्जु का एक महत्वपूर्ण कार्य है? मेरुरज्जु का कौन सा इसमें से ऐसा कार्य है जो उसका इंपॉर्टेंट है? तो दोस्तों इसमें जो ऑप्शन डी यानी कि प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण, कंट्रोल ऑफ रिफ्लेक्स एक्शन, इसका आंसर सही हो जाएगा। Option D is right answer. Next question दोस्तों, अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता विद्रोह में भाग लेने वाले प्रसिद्ध महिला स्वतंत्रता सेनानी कौन थी? तो उस टाइम पे जो प्रथम स्वतंत्रता सेनानी महिला थी वो थी बेगम हजरत महल जी। तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाता है दोस्तों। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, काबिनी, हेमवती और अमरावती कौन सी नदी की सहायक नदियां हैं? तो ये दोस्तों कावेरी नदी की सहायक नदियां हैं, तो इसका ऑप्शन डी सही आंसर हो जाता है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर दोस्तों। आगे बढ़ते हैं तो ये फिर एक करंट अफेयर्स से जुड़ा एक सवाल आया हुआ है। 15 मार्च 2015 को badminton championship Swiss grand track prix gold का विजेता कौन है? तो दोस्तों उसके उस टाइम पे जो विजेता थे वो थे के श्रीकांत। के श्रीकांत जी ने उस टाइम पे जीता था। आपको ये क्वेश्चन तो पेपर में आना नहीं है, इससे रिलेटेड आपको पढ़ना है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से देश का संसार में धान उत्पादन में दूसरा स्थान है? ऐसा कौन सा देश है जिसका धान उत्पादन में दूसरा स्थान है? दोस्तों धान उत्पादन में जो दूसरा स्थान है वो अपने भारत का है, इसलिए इसका ऑप्शन ए सही हो जाता है। दोस्तों इसमें जो मैं आंसर बता रहा हूँ वो आयोग के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ, जो आयोग ने जो आंसर माना है वो हम आपको आंसर बता रहे हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, यांत्रिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करने के लिए डैश का उपयोग किया जाता है। तो इसका ऑप्शन बी यानी कि डायनेमो, आप लोगों ने पढ़ा होगा, तो डायनेमो इसका ऑप्शन बी सही आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने नए यू डब्ल्यू फोर्टीन अतिध्वनिक स्ट्राइक यान का चौथा सफल परीक्षण किया जो परमाणु अस्त्र प्रदान करने में सक्षम है? दोस्तों इसका ऑप्शन सी सही दिया था आयोग ने। ये उस टाइम का करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है, आपको ऐसे करंट अफेयर्स पढ़ने हैं इस बार। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन अवध के कृषक आंदोलन का नेता था? तो अवध के कृषक आंदोलन का जो नेता था वो नेता थे बाबा रामचंद्र जी, तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अशोक के आक्रमण के दौरान कलिंग की जो राजधानी थी वो क्या थी? तो दोस्तों जो कलिंग की राजधानी थी वो तौशाली थी। तौशाली ही जो है कलिंग की राजधानी थी। आप लोग जानते हैं दोस्तों उस टाइम पे जो कलिंग का युद्ध हुआ था उसमें काफ़ी लोग मारे गए, काफ़ी लोग मरे इसमें। जो ये युद्ध हुआ था 261 बीसी में हुआ था। और दोस्तों जो तौश-, तौशाली है प्रेजेंट में उड़ीसा राज्य में पड़ता है, उड़ीसा है इसका, तो इसका ऑप्शन ए सही आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन वर्तमान में विश्व बैंक के अध्यक्ष हैं? तो दोस्तों ये उस टाइम का क्वेश्चन है 2015 का। तो उस टाइम पे जो अध्यक्ष थे वे थे जिम योंग किम, यानी कि आयोग के अनुसार ऑप्शन बी सही आंसर है। और अगर हम इस बार की बात करें कि इस बार यानी कि जो करंट में अगर हम जानते हैं कि कौन है अध्यक्ष, तो वो डेविड मलपास जी हैं। तो अगर इसका अब क्वेश्चन आता है तो आप लोग इसका डेविड मलपास लगाएंगे। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन है लास्ट, भारत की लगभग आधी जनसंख्या मात्र 5 राज्यों में रहती है, निम्नलिखित में से कौन सा एक इन 5 घनी राज्यों वाले राज्यों में नहीं आता है? एंड बताना हमको कि ऐसा कौन सा इन चारों में से ऑप्शन है जो सबसे 5 जो टॉप के हाईएस्ट जनसंख्या वाले हैं उनमें इस लिस्ट में नहीं है। दोस्तों आप लोगों को पता है कि इसका ऑप्शन ए डी यानी कि केरल इसका सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि इसमें जो है टॉप में जो राज्य है वो है पहले यूपी आता है, उसके बाद महाराष्ट्र आता है, फिर बिहार आता है, फिर पश्चिम बंगाल आता है, उसके बाद दोस्तों मध्य प्रदेश आता है। तो इसका ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा कि ये जनसंख्या की दृष्टि से पांचवें नंबर पर नहीं आता है। दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे प्रीवियस ईयर के। अगर आपको हमारी जानकारी पसंद आई है तो चैनल को subscribe कर ले, और अगर आप लोगों को ऐसे ही क्वेश्चन देखने हैं तो हमने एक प्लेलिस्ट बना रखा है, आप लोग चैनल पे विजिट करके देख सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।